Kese Ho traders, स्वागत है आपका Trading Masters चैनल पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है कि क्या quotex Chart Manipulation करता है और करता है तो कैसे करता है, उस पर आज हम बात करेंगे। लेकिन अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो like sir comment and subscribe कीजिए और अर्निंग से पहले अपने पैसे को लर्निंग पे इन्वेस्ट करिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़, क्या quotex Chart Manipulation करता है? तो सिर्फ quotex ही नहीं, बाइनरी ऑप्शंस के सारे ब्रोकर Chart Manipulation करते हैं। अब आपको जानना है तो सिंपल सी चीज़ है, ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम करके वेबसाइट है जहाँ पे आपको रियल चार्ट मिलता है, ठीक है। वहाँ पे जाओ, F X C M chart choose करो, रियल चार्ट आपको मिल जाएगा। अब वहाँ पे जो रियल चार्ट है उसको और आपके बाइनरी ऑप्शंस का जो भी ब्रोकर हो, मैं quotex की बात नहीं कर रहा, कोई भी ब्रोकर हो बाइनरी ऑप्शंस का, उसके साथ मिला के देख लो, आपको पता चल जाएगा कि कैंडल्स में कुछ ना कुछ फ़र्क है। और ये एक ही नहीं, और एक चीज़ और याद रखना, सिर्फ बाइनरी ऑप्शंस में नहीं, मोस्टली कहीं पे भी आपको एक्यूरेट चार्ट मिलना बहुत मुश्किल है, ठीक है। एक्यूरेट चार्ट कहीं पे नहीं मिलेगा आपको, को हर मतलब कि आपको नहीं पता, कभी-कभी Chart Manipulation नहीं होता क्योंकि चार्ट कई तरीके के होते हैं, बहुत सारी कंपनीज के होते हैं, तो आपको नहीं पता आपका ब्रोकर कौन सी कंपनी के चार्ट को फॉलो कर रहा है। इसके लिए आपको लगता है कि Chart Manipulation हो रहा है, लेकिन सच में Chart Manipulation नहीं होता। बहु-, बहुत सारे ब्रोकर्स है वो कहाँ से चार्ट को, मतलब ये चार्ट ये लोग खुद तो नहीं चलाते, जब मार्केट चलता है तब ये लोग चार्ट चलाते हैं, ठीक है। मार्केट के हिसाब से इनका चार्ट मूवमेंट होता है। तो इसके लिए मेरी बात याद रखो। और Chart Manipulation भी होगा ना तो एक बहुत छोटा सा manipulation होता है, सिर्फ वीक ऊपर नीचे होती है, पूरी की पूरी कैंडल को कोई मैनिपुलेट नहीं करता, इतना कोई मैनिपुलेट नहीं करेगा। और एक चीज़ याद रखो कि जब भी Chart Manipulation होता है तो आपके अकेले का नहीं होगा, सबका होता है, ठीक है। Chart Manipulation अगर हुआ तो आप कुछ अकेले के आपके पैसे नहीं जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। सबका Chart Manipulation होगा और Chart Manipulation जो होता है उसको आप संभाल सकते हो, मतलब उसको आप देख के अवॉइड करके मतलब कि ट्रेड ले सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत बड़ा Chart Manipulation होगा और आप ट्रेड ही नहीं मार सकते, ऐसा कुछ नहीं है। ये चीज़ मेरी याद रखो। अब नेक्स्ट चीज़, लेकिन उस पर जाने से पहले मैं आपका एक सेकेंड लूँगा। अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो प्राइस और डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में। अब Chart Manipulation से कैसे बचे, ये थिंग आपके दिमाग में आएगा। तो मेरी एक चीज़ याद रखो, Chart Manipulation से बचना है तो एक सिंपल सी ट्रिक बताता हूँ कि अपना मतलब कि ब्रोकर का चार्ट देखने के बजाय ट्रेडिंग व्यू का चार्ट देखो, उस पर देख के ट्रेड मारो। अगर ऐसा करोगे तो Chart Manipulation से बच जाओगे, क्योंकि ट्रेडिंग व्यू में कोई Chart Manipulation नहीं होगा, ठीक है। और एक चीज़ देखो, अगर आप, मैं तो बोलूँगा कि अगर आप कोई ब्रोकर यूज़ कर रहे हो ना तो उसका चार्ट देख के ही ट्रेड करो तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन मैं ये इन लोग उन लोग को बोल रहा हूँ जो कि, आ, Chart Manipulation से बचना चाहते हैं, चाहते हैं कि वो Chart Manipulation हो तो उनको पता चले। अगर ऐसा है तो एक बाजू ट्रेडिंग व्यू का चार्ट खोलो, एक साइड quotex का चार्ट खोलो, पता चल जाएगा आपको। लेकिन मैं प-, पर्सनली तो आपको मना ही करूँगा कि किसी और का चार्ट देखने से अच्छा है कि अपना ब्रोकर का चार्ट ही देखो। कुछ इतना बड़ा manipulation नहीं होगा कि आप पूरी की पूरी ट्रेड लॉस कर जाओगे, ठीक है। इतना बड़ा manipulation नहीं होता, manipulation होता है तो मामूली सा होता है, ठीक है, छोटा मोटा होता है। और एक चीज़ और याद रखिए कि manipulation अगर होगा ना तो आपका ऐसा नहीं होगा कि एनालिसिस भी आपको चेंज करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं। अगर manipulation होगा तो सबके चार्ट में होगा और आपको कोई एनालिसिस चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जैसा चार्ट चल रहा है, जैसा प्राइस एक्शन आप यूज़ कर रहे हो, कैंडलस्टिक साइकोलॉजी यूज़ कर रहे हो, वैसे ही यूज़ करो और आगे बढ़ो। तो आज का टॉपिक इतना ही था, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो मेरा टेलीग्राम लिंक और ईमेल डिस्क्रिप्शन में मुझे कांटेक्ट करने के लिए आपकी मैं वन ऑन वन क्लास लूँगा, जिसमें मैं सिर्फ आपको ही सिखाऊंगा, कोई और नहीं होगा। मेरे कोचिंग क्लास की प्राइस है 150$। आप गूगल पे जाके लिख सकते हो 150$ इंटू I N R, आपको पता चल जाएगा। अगर मेरा स्टूडेंट का रिजल्ट्स देखना है तो टेलीग्राम चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में, Trading Masters का ऑफिशियल चैनल ज्वाइन करना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। Thank you, God bless you all and have a successful trading.